पियम मोदी ने अपने समोधन का दूसा चरण M Factor पर केंदिर्थ किया। पियम मोदी ने कॉंग्रेस के मेनिफेस्टों पर समार उठाए। बहिलाओं को उनकी मंगल सूत और इस्त्रिधन छिन जाने का डर दिखाया। फिर अपना सीन अठो कॉंग्रेस को आगरा की धरती सिर्च नौति देकर आधियाबादी और हिवाओं का मन जीतने का दाउं चल दिया। पियम ने कॉंग्रेस और सपा को घेरे में लेते हुए उन पर जमकर्षब्दों के बान चोड़े। और इंडिया गडवन्धन को कटगरे में खड़ा करने में कोई कसन नहीं छूड़ी। पियम मोदी बिपक्ष द्वारा तयार की गई राजनिती की पिच पर जब अपने संभोधन रूपी फिल्लिंग सेट करते हैं तो बिपक्ष के खिलाडियों के लिए मौका ही नहीं छोड़ते। बिपक्ष द्वारा तयार की गए भासड रूपी गेंद को किस तरीके से लपका जाता है ये कोई प्रथान मंतरी नरेद मोदी से सीखे। पिए मोदी ने जहां एक मजे हुए खिलाडी की तरह तुष्टी करण पर कॉंग्रेस लेड इंडिया गठवंदन को जम कर खेरा फिर वे अपनी बात को कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों तक ले गए जो पुरानी सरकारों में गूस देकर के अपना काम करा लेने के एक्सपर्ट हो गए थे और पुरानी सरकारों में बैटे हुए लोगों को भी ये मलाईक खाने को मिलती थी उनको भी मजा आता था ऐसे सारे लोग अम्मोदी जब सस्त्रों को यहां बनाने की बात करता है देश को आत्म निर्भर बनाने की बात करता है तो बोखला गये हैं बहुत नाराज है वो नहीं चाहते कि भारत की सेना आत्मन निर्भर बने इसलिए वो मोदी के बिरोद एक जुट हो गये है पीएम ने पहले जहां कॉंग्रेस सहित सभी बिभक्षी दलों के जाती जनगरना वादे की हवा निकाली उन्होंने बिभक्ष द्वारा तैयार की गई पिच पर बल्लेवाजी करते हुए बिरोदियों के छक्के छुडाने में कोई कसर नहीं छोडी पीएम ने जनता के मन में संदे पैदा करते हुए कहा कि कॉंग्रेस और सपा का मैनिफेस्टो ओवीसी के हग पर डाका डालने का संकेत दे रहा है इंडिया गठवंदन की सरकार वनीतो विधार्मिक अरक्षर देंगे और वह है ओवीसी के 27 फिजदी हग पर डाका डालेंगे देश में जहां जहां मोका मिले ये पिछले दिरवाजे से चोरी छिपी से ओवीसी का हग लूट लेना स्टी का हग लूट लेना स्टी का लूट लेना और उनको दे देना और इसमें उसे समाजवादी पार्टी का पुरा साथ मिल रहा है आप याद कीजिए 2012 में उत्तर प्रदेश विदान सभा चुनाव से ठीक पहले कॉंग्रेस की केंद्र सरकार ने तब भी ऐसी ही कोशिश की थी इन्होंने OVC के आरक्षन का एक हिस्सा धर्म के आधार पर माइनोरिटी को देने का फैसला किया था उन्होंने सपा को भी कट घरे में खड़ा करने की कोशिश की पीम ने ब्रस की धर्ती पर दच्छिड के राज्य करनाटक का जिक्र किया पीम ने कहा कि करनाटक में कोंग्रेसी सरकार ने धर्मिक आधार पर लोगों को OVC बनाया है जो OVC के हितों पर डाका है पीम ने यूपी में सपा के वोट मेंग यादव समाज पर भी डोरे डाले उन्होंने कहा कि सपा राज में तुष्टी करण और वोट मेंग की राज़नीती के चलते यादों के हक पर भी नाका डाला गया है इसी कॉंग्रेटें कभी करना टका में, कभी आंदर प्रदेश में, कभी अपने गोष्णा पत्र में, बार बार धर्म के आधार पर आरक्षन की वकालत की देश का संभिदान, देश की अधालतें कॉंग्रेश को ऐसा करने से बार बार मना कर चुकी है उनकी हर बात को देश के न्याई पालिका ने ठुकरा दिया है और इसलिए अब कॉंग्रेश ने पिछले दरवाजे से खेल खेलना शुरू किया है SC, ST, OBC के आँख में धूल जोग करके पाप करने के रास्ते बनाने का काम किया है पीम ने आगरा में यूपी के दो लड़कों का जिक्र कर राहुल और अखलेश की जोड़ी को कटगरे में खड़ा किया उन्होंने कहा कि ये दो लड़के तुष्ठी करण और वोटवें की राजनिती के लिए एक बार फिर साथ आए हैं और यहां उत्तरपदेश में जो दो लड़कों में दोस्ती है ना इसका भी आधार ये तुष्ठी करण की राजनिती ही है दोनों मिलकर भाशन में तो OBC OBC करते हैं और पिछले दरवाजे से OBC का हग छिनकर अपने वोट बैंक को मजबूत करने के लिए देना चाहते हैं अंबेटकर नगरी में पीम बावा साहब को कैसे भूल सकते थे उन्होंने अंबेटकर अनियाईयों के मन में अपनी जगह बनाने के लिए बावा साहब और समिधान का जम कर जिक्र किया पीम ने कॉंग्रेस और इंडिया गठबंदन के नेताओं पर बावा साहब और समिधान के अपमान का आरोप भी लगा दिया पीम ने कहा कि कॉंग्रेस और सवा वोटमेंट मजबूत करने की राजनिती कर रहे हैं जबकि वे देश को मजबूत करने की किन कॉंग्रेस एक ऐसी पार्टी है जो आए दिन बाबा साहब का अपमान करती है संभिधान का अपमान करती है और सामाजी की न्याय की तो दज्जियां उड़ा देती है लीरे लीरे उड़ा देती है पीम ने आगरा की धर्ती पर हिंदोतो का काट चलते हुए कॉंग्रेस को जम कर घेरा पीम ने कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो को मुसलिम लीग से प्रेरित बताते हुए से मुसलिम लीग का ठपा बताया वहीं आगरा की धर्ती से अपनी सरकार का रिपोर्ट काट देते हुए पीएम ने दावा किया कि उनके मॉडल से देश की 25 करोर जनता गरीवी रेखा से बाहर आई है। मुस्लिम लिक का थपा लगा हुआ है। मुस्लिम लिक की छाप है। कॉंग्रेस का पूरा मैनिफेस्टो सरफ भोट बैंक को मजबूत करने के लिए समर्पित है। पीएम ने कानूर विवस्था के लिए सीएम योगी की तारीफ की। वहीं कॉंग्रेस नेता राहुल गांदी पर हमला बोलते हुए उन्हें अपने चिर परचित अंदाज में सहजादे की उपाधी से भी नवास दिया। पीएम ने कहा कि कॉंग्रेस के सहजादे के एक्सरे की नसर महिलाओं के मंगल सूत्र और उनके इस्त्रिधन पर है। मैं दिन रात महनत तो करता हूँ और यहां उत्तर प्रदेश में मेरी हर योजना को नीचे ले जाने में योगी जी भी रात दिन महनत करते हैं। उनकी पूरी सरकार महनत करती है। एक्सरे कॉंग्रेस के सहजादे की एक्सरे मशीन अब बेहनों बेटियों की अलमारियों में पहुँचेगी। सहजादे की एक्सरे मशीन लोकर में पहुँचेगी। पी-म ने आगरा की जनता से सीधा समवाद किया, कौंग्रेस और गठबंदन की नीती नियत और नारों पर सवाल उठाए, जनता के मन में कौंग्रेस राज आने पर उनकी जमीन और विरासत चिनने का डरवेट आया और फिर जनता को गुस्ता दिलाते हुए कॉंग्रेस और गठबंदन के नेताओं को सीधी चुनोती देकर खुद को रक्षक के रूप में प्रस्तुत कर संभूची ताजनगरी को मोदी मोदी के नारों से गुंचा एमान भी कर दिया आप मुझे बताईए क्या आप जरा मैं आप सबसे सुनना चाहता हूँ क्या आप कॉंग्रेस सपा को ये पाप करने देंगे ये बेहिमानी करने देंगे ये आपके अधिकार को लूटने देंगे पीएम मोदी के संबोधन का दूसरा चरण एमफेक्टर से प्रेरित रहा इस चरण में पीएम ने कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो महलाओं के मंगल सूत्र और इस्त्रिधन के साथ ही तुष्टी करण और माइनॉर्टी का जिक्र कर हिंदुत का काड़ भी केला पहले चरण के एलेक्शन के बाद प्रधानमंती नरिंद मोदी के संबोधन का पूरा भूगोल ही बदल गया है अब बे इंडिया गठवंदन के दलों पर हमला करते हैं कॉंग्रेस का डर दिखाते हैं और कॉंग्रेस की योजनाओं की बात कर जनता के समक्ष ये परसेप्सन छोड़ते हैं कि कॉंग्रेस आएगी तो उनके धन और जमीन में से आदा हिस्सा ले जाएगी कोटी मीनावजार मैदान से अपने साती राकेश कनोजिया मनीज जैन आईशी गौड और अखलिस दुवे के साथ बजय बगहेल सी न्यूस आगरा